Jack और जादुई Beanstalk. बहुत समय पहले एक छोटे से गांव में एक गरीब विधवा और उसका बेटा Jack रहते थे। उनके पास एक साधारण सी झोपड़ी और एक गाय थी जिसका नाम मिल्की व्हाइट था। मिल्की व्हाइट उन्हें दूध देती थी जिसे वे बेचकर अपना पेट भरते थे। लेकिन एक दिन मिल्की व्हाइट ने दूध देना बंद कर दिया और वे बहुत ही मुश्किल हालात में फंस गए। Jack की मां ने फैसला किया कि उन्हें अपनी गाय बेचनी होगी ताकि वे जीवित रह सकें। Jack मिल्की व्हाइट को बेचने के लिए बाजार की ओर चला। रास्ते में उसे एक अजीब बूढ़ा आदमी मिला जिसने उसे गाय के बदले पांच जादुई बीन्स देने की पेशकश की। बूढ़े आदमी ने Jack को यकीन दिलाया कि ये बीन्स किसी भी पैसे से अधिक मूल्यवान हैं। Jack ने मिल्की व्हाइट को पांच जादुई बीन्स के बदले में दे दिया। जब Jack घर पहुंचा और अपनी मां को बीन्स दिखाए तो वह बहुत नाराज हो गई। गुस्से में आकर उसने उन बीन्स को खिड़की से बाहर फेंक दिया। Jack भूखा और उदास होकर सो गया। अगली सुबह Jack ने खिड़की से बाहर देखा तो वहां एक विशाल Beanstalk उग चुका था। वह आसमान तक फैला हुआ था, बादलों में खो जाता था। उत्सुक और उत्साहित होकर Jack ने Beanstalk पर चढ़ने का फैसला किया। Jack ने Beanstalk पर चढ़ते चढ़ते बादलों के ऊपर एक नई दुनिया में प्रवेश किया। वहां उसे एक विशाल महल मिला। Jack चुपके से महल में घुस गया और देखा कि यह एक दैत्य और उसकी पत्नी का घर था। महल के अंदर Jack को सोने के सिक्कों के ढेर, एक जादुई मुर्गी जो सोने के अंडे देती थी और एक सुंदर हार्प मिली जो खुद ही बज सकती थी। Jack समझ गया कि ये खजाने उसकी और उसकी मां की सभी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। Jack महल के अंदर खजानों की ओर देख ही रहा था कि उसे दैत्य के घर लौटने की आवाज सुनाई दी। दैत्य की पत्नी ने जल्दी से Jack को ओवन के अंदर छिपा दिया ताकि वह सुरक्षित रहे। दैत्य ने घर में प्रवेश किया और हवा में सूंघते हुए कहा, फी फाई फोफम, मुझे किसी इंसान की गंध आ रही है। दैत्य ने Jack को खोजने की कोशिश की, लेकिन उसे ढूंढ नहीं पाया। आखिरकार दैत्य सो गया। जब दैत्य सो रहा था, Jack चुपके से ओवन से बाहर आया और सोने के सिक्कों से भरा एक बैग लेकर Beanstalk से नीचे अपनी मां के पास वापस चला आया। सोने के सिक्कों से भरा बैग लेकर Jack और उसकी मां ने कुछ समय तक आराम से जीवन बिताया। लेकिन धीरे धीरे वह सारा सोना खत्म हो गया और Jack ने फिर से Beanstalk पर चढ़ने का फैसला किया। इस बार Jack ने उस जादुई मुर्गी को चुराया जो सोने के अंडे देती थी।
वह चुपके से महल से निकल आया, जबकि दैत्य सो रहा था, और फिर से Beanstalk से नीचे उतर गया। Jack ने वह जादुई मुर्गी चुरा ली जो सोने के अंडे देती थी। अब Jack और उसकी माँ फिर से समृद्ध हो गए। लेकिन Jack की जिज्ञासा और लालच ने उसे एक बार फिर Beanstalk पर चढ़ने के लिए प्रेरित किया। इस बार उसने उस जादुई हार्प को चुराने का फैसला किया। Jack तीसरी बार Beanstalk पर चढ़ा और हार्प को उठाया। जैसे ही उसने हार्प को उठाया, हार्प ने जोर से बजना शुरू कर दिया, जिससे दैत्य जाग गया। दैत्य ने Jack का पीछा किया और Beanstalk से नीचे उतरने की कोशिश की। Jack हार्प को लेकर तेजी से नीचे उतरा, जबकि दैत्य उसके पीछे था। जैसे ही Jack जमीन पर पहुंचा, उसने एक कुल्हाड़ी उठाई और Beanstalk को काटना शुरू कर दिया। दैत्य ने Jack का पीछा किया, लेकिन Jack ने Beanstalk को काट डाला। Beanstalk टूटकर गिर पड़ा और दैत्य नीचे गिरकर मारा गया। Jack और उसकी मां सुरक्षित थे। Jack ने Beanstalk को काट दिया और दैत्य अपनी मौत को प्राप्त हुआ। Jack और उसकी मां ने खुशी खुशी जीवन बिताया। धन्यवाद उन खजानों के जो Jack वापस लाया था। उन्होंने सीख लिया कि लालच कभी नहीं करना चाहिए और जो उनके पास था उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। और इस तरह Jack और उसकी मां खुशी खुशी रहने लगे। कहानी की शिक्षा: हमें लालच से दूर रहना चाहिए और जो हमारे पास है उसमें संतुष्ट रहना चाहिए।